स्टार्ट करते हैं एनसीईआरटी एक्सरसाइज के question matter in our surrounding class ninth का। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में क्या पूछा गया है? Convert the following temperatures to the Celsius scale. तो यहाँ पे के का मतलब केल्विन था, मैंने इंटरेस्ट क्वेश्चन भी करवाए थे इसके, तो वहाँ पे हमें क्या पूछा था, वहाँ पे भी हमें यही पूछा था, ठीक है। तो हमें क्या करने थे, उसको केल्विन में चेंज करना था। तो यहाँ पे देख लेते हैं कैसे करते हैं हम इसको, ध्यान से देखना। 293 केल्विन दे रखा है, तो इसका फॉर्मूला होता है, मैंने वहाँ पे बताया था फॉर्मूला। फॉर्मूला क्या था हमारा, टेम्परेचर ऑन केल्विन स्केल। तो यहाँ पे मैं सिंपल शॉर्ट फॉर्म में लिखता हूँ, टेम्परेचर ऑन केल्विन स्केल का के लिख दिया यहाँ पे हमने, equal to temperature on Celsius scale का सी प्लस 273 केल्विन होता था। यहाँ पे क्या होता था, 273 केल्विन। तो हमें के गिवन है, के हमें कितना गिवन है, 293 गिवन है, और यहाँ पे सेल्सियस हमें निकालना है तो सी रखेंगे, और यहाँ पे 273 केल्विन है। और यहाँ पे क्या होगा, ये ट्रांसपोज हो जाएगा इस साइड, तो सेल्सियस हमारा कितना हो जाएगा, सेल्सियस हमारा हो जाएगा यहाँ पे 293 माइनस 273 केल्विन, ठीक है। एक ब्रैकेट लगा के यहाँ पे केल्विन कर देता हूँ, तो ये हमारा कितना हो गया, 20 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। सेम हम यहाँ पे उस फॉर्मूले से हम बी पार्ट भी निकाल लेंगे। बी पार्ट में हमें क्या दे रखा है, 470 केल्विन दे रखा है, तो यहाँ पे 470 इक्वल टू सी प्लस 273 होता था हमारा। तो यहाँ पे क्या होगा हमारा, C equal to, C equal to कितना होगा हमारा, सी इक्वल टू होगा 470 माइनस 273। इसको हम कर लेते हैं यहाँ पे सब्ट्रैक्ट। तो यहाँ पे क्या होगा, 10 में से 7 गए तो यहाँ पे 3 बचा, और यहाँ पे 9 और यहाँ पे 197, ठीक है। तो यहाँ पे कितना आ गया, 197 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पार्ट स्टार्ट करते हैं हम। हमें यहाँ पे क्या दे रखा है, केल्विन स्केल में निकालना है, सेल्सियस में दे रखा है। तो हमें पता है टेम्परेचर ऑन केल्विन स्केल को मैं के मान लेता हूँ, इक्वल टू इक्वल टू, और यहाँ पे हमें क्या था उसका formula, temperature on Kelvin scale, temperature on Celsius scale C मान लेते हैं प्लस 273 केल्विन। तो 0 डिग्री सेल्सियस हमारा 273 केल्विन होता है। के हमें निकालना है तो के को के रखेंगे, सेल्सियस हमें दे रखा है 25 प्लस 273 केल्विन कर लेते हैं इसको। अब देखते हैं यहाँ पे कितना हुआ है। इन दोनों को अगर हम प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा, 538 और 729, और यहाँ पे हो गया 298 केल्विन, ठीक है। अब हम इसका बी पार्ट देख लेते हैं। बी पार्ट में क्या करना है हमें, बी पार्ट में यहाँ पे दे रखा है हमें 373 डिग्री सेल्सियस। फॉर्मूला इसका लिख लेते हैं, K equal to C plus 273 kelvin, और यहाँ पे हमें केल्विन इक्वल टू सेल्सियस कितना दे रखा है, 373 प्लस 273। ये दोनों हमारे किस में है, केल्विन में है।
अब यहाँ पे करने के लिए इसको प्लस करते हैं, थ्री थ्री सिक्स हो गया यहाँ पे, सेवन सेवन फोर्टीन हो गया और थ्री टू फाइव और वन सिक्स, ये हमारा हो गया सिक्स फोर्टी सिक्स केल्विन, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन और थर्ड देख लेते हैं यहाँ पे, give reason for the following observations. तो पहला हमारा क्वेश्चन है, naphthalene balls disappear with time without leaving any solid. तो नेफ्थलीन बॉल क्या करते थे हम, फुए ना लगे, कीड़े ना लगे, मोथ्स ना लगे, तो हम कपड़ों के पास रखते थे, उसमें खुशबू भी आ जाए, ठीक है। तो हमें बताना नेफ्थलीन बॉल अपने आप ही क्या होती है, सॉलिड फॉर्म से गैसियस फॉर्म में कैसे चेंज हो जाती है। तो ये कौन सा प्रोसेस था, ये प्रोसेस था हमारा सब्लिमेशन। सब्लिमेशन प्रोसेस हमने पढ़ा था, और अगर नहीं पढ़ा होगा तो मैं आपको एक्सपेरिमेंट का डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। पहला देखते हैं, few substance undergo sublimation easily at room temperature. तो सब्लिमेशन प्रोसेस की वजह से क्या होता था, वहाँ पे सॉलिड से गैस की फॉर्म में चला जाता था। Such as naphthalene ball changes state from solid to gas takes place easily, thus naphthalene balls disappear with time without leaving any solid. तो यहाँ पे कौन सा प्रोसेस लग रहा है, यहाँ पे सब्लिमेशन, ध्यान रखना, ठीक है। बी पार्ट हमारा क्या है, we can get the we can get the smell of perfume sitting several metres away. तो हमें परफ्यूम की स्मेल जो होती है काफ़ी दूर से भी आ जाती है, ऐसा क्यों होता है? Gaseous particles possesses high kinetic energy. तो हमें पता है जो गैसियस पार्टिकल्स होते हैं, जो उनके मोशन करने की क्षमता होती है काफ़ी फास्ट होती है, तो मोशन की वजह से उसमें हाई काइनेटिक एनर्जी होता है। Particles of perfumes diffuses into these gaseous particles at a very faster rate and reach to our nose. तो पार्टिकल्स परफ्यूम क्या होते हैं, जो अपने गैसियस, जो अपने एयर में काफ़ी जल्दी डिफ्यूज होते हैं, काफ़ी जल्दी मिलते हैं। मिलने की वजह से क्या होता है, वो फिर क्या होता है, स्प्लिट हो जाते हैं, इधर उधर भागने लगते हैं एक दूसरे से टकरा के, और वो दूर दूर तक फैल जाते हैं, जिसकी वजह से हमें क्या होती है, दूर दूर तक स्मेल आती है परफ्यूम की। This enable us to smell the perfume from distance, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है यहाँ पे, arrange the following substances in increasing order of forces of attraction between the particles. तो फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन हमारा सॉलिड पार्टिकल्स में क्या होता था, पास पास होता था, लिक्विड पार्टिकल्स में थोड़े दूर दूर होते थे, और गैस पार्टिकल्स में क्या होते थे, काफ़ी दूर दूर होते थे। उस हिसाब से ये हमें वाटर, शुगर और ऑक्सीजन क्या करना है, हमें अरेंज करना है। Oxygen is a gas, the forces of attraction between its particle will be the weakest. तो इसका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होगा हमारा, वीक होगा, क्योंकि जो उसके पार्टिकल्स हैं काफ़ी दूर दूर होते हैं गैस के पार्टिकल्स। सेकंड हमारा क्या था यहाँ पे, वाटर। वाटर क्या है हमारा, लिक्विड पार्टिकल्स है, the force of attraction between its particles will be stronger. मतलब किससे ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होगा, ऑक्सीजन से ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होगा, क्योंकि ऑक्सीजन किसमें था, गैस फॉर्म में था। तो कुल मिला के जो लिक्विड पार्टिकल्स थे वो गैस से क्या होंगे, थोड़े स्ट्रॉन्गर होंगे। शुगर पार्टिकल्स हमारा क्या है, सॉलिड है, the force of attraction between its particle will be the strongest. तो सॉलिड में क्या होते हैं, हमारे जो पार्टिकल्स होते हैं काफ़ी पास पास होते हैं। तो इनको अब अगर हम अरेंज करेंगे तो सबसे ज़्यादा क्या होगा, वो सॉलिड हमारा पार्टिकल्स क्या होगा, इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगाएंगे तो शुगर होगा, फिर उसके बाद वाटर, फिर हमारा ऑक्सीजन।
ठीक है, अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के। नंबर फिफ्थ है यहाँ पे, what is the physical state of water at 25 degree Celsius, 0 degree Celsius और सी है हमारा 100 डिग्री सेल्सियस। तो कौन सा स्टेट होगा 25 डिग्री सेल्सियस पे जान लेते हैं हम। Between 0 to 100 degree Celsius water exist as liquid. तो 0 से 100 डिग्री सेल्सियस के बीच में जो होता है हमारा लिक्विड क्या होता है, वाटर के फॉर्म में होता है। The physical state of water at 25 degree Celsius is liquid, क्योंकि ये इसके मिडल में फॉलो करता है। सेकंड हमारा 0 डिग्री सेल्सियस है। 0 degree Celsius is the melting point of ice. यहाँ पे क्या होता है, आइस लिक्विड के फॉर्म में चेंज होना स्टार्ट होता है। As well as the freezing point of water. तो यहाँ से क्या होता है, जीरो पॉइंट से अगर हम यहाँ करेंगे इसको मेल्ट बर्नर में लगाएंगे तो ये क्या होगा, हमारा मेल्ट होना स्टार्ट होगा। अगर फ्रीजर में रखेंगे तो जीरो डिग्री से हमारा क्या होता है, सॉलिड फॉर्म में आइस बनना स्टार्ट होता है। तो ये दोनों तरफ हो सकता है। Hence the physical state of water can be both liquid and solid. तो ये हमारा लिक्विड भी हो सकता है और सॉलिड भी हो सकता है। सी पॉइंट है हमारा 100 degree Celsius. 100 degree Celsius is the boiling point of water. हमें पता है बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर कितना होता है हमारा 100 degree Celsius. As well as the condensation temperature of steam. तो यहाँ पे हमारा गैस फॉर्म भी होता है। 100 डिग्री सेल्सियस पे क्या होता है, हमारा गैस बनना स्टार्ट हो जाता है, जो वाटर वेपर में चेंज होने लगता है। Hence the physical state of water can be both liquid और गैस एट 100 डिग्री सेल्सियस। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के। नंबर सिक्स है यहाँ पे, give two reason to justify water at room temperature is a liquid. Second है हमारा iron almirah is a solid at room temperature. तो पहला क्या है हमारा, वाटर को जो है हमारा रूम टेम्परेचर पे लिक्विड के फॉर्म में क्यों रहता है। पहली बात, वो लिक्विड के टेम्परेचर में इसलिए रहता है क्योंकि जो हमारा फ्रीजिंग पॉइंट है वो जीरो डिग्री सेल्सियस से कम पे होता है और जो बॉइलिंग टेम्परेचर है वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे होता है। तो जो हमारा रूम टेम्परेचर होता है इन दोनों के बीच में फॉलो करता है, ज़्यादा ज़्यादा मैक्सिमम फोर्टी जाता है और मिनिमम से मिनिमम हमारा zero degree Celsius ten degree Celsius रहता है रूम टेम्परेचर। तो इनके बीच में क्या होगा, यहाँ पे वो तो चेंज नहीं हो जाएगा, वाटर हमारा लिक्विड की फॉर्म में रहेगा। The freezing point of water is 0 degree Celsius and the boiling point of water is 100 degree Celsius. At room temperature, the particles of water do not have enough energy to break free the intermolecular forces of attraction of each. तो 100 डिग्री सेल्सियस पे जो पार्टिकल्स ऑफ मॉलिक्यूल्स होते हैं वो ब्रेक होना स्टार्ट होते हैं, बट यहाँ पे ऐसा नहीं होगा क्योंकि रूम टेम्परेचर हमारा जो होता है इसको ब्रेक करने में उसको नहीं कर पाता, उसमें उतनी शक्ति नहीं होती, वो नहीं कर पाता, इसलिए hence water remains as liquid at room temperature. B हमारा क्या है, an iron almirah is a solid at room temperature because melting point of iron, melting point of iron is not enough to break the molecules of solid metal. तो यहाँ पे होता क्या है, जैसे कि हमारे सॉलिड पार्टिकल्स होते हैं, इसके पार्टिकल्स काफ़ी क्लोज होते हैं, तो इसका जो होता है मेल्टिंग पॉइंट काफ़ी हाई होता है, मतलब 1000 से 1500 डिग्री सेल्सियस होता है, और रूम टेम्परेचर तो आपको पता है कितना होता है, तो ये वहाँ पे मेल्ट नहीं करेगा। तो इसके जो पार्टिकल्स हैं यहाँ पे भी ब्रेक नहीं होंगे। तो दो पॉइंट हो गए, एक तो पार्टिकल्स इसके ब्रेक नहीं कर पाएगा रूम टेम्परेचर, सेकंड और जो इसके मॉलिक्यूल्स है वो हमारे एक दूसरे से अलग नहीं होंगे। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं, यहाँ पे क्या दे रखा है, why is ice at 273 kelvin more effective in cooling than water at the same temperature.
अगर जीरो डिग्री सेल्सियस पे हमारा वाटर है, हमें पता है कि जीरो डिग्री सेल्सियस में दोनों चीज़ हो सकती है। जीरो डिग्री सेल्सियस पे हमारा क्या हो सकता है, वाटर भी हो सकता है और क्या हो सकता है हमारा आइस भी हो सकता है। तो जीरो डिग्री सेल्सियस पे दोनों चीज़ हो सकती है, बट इसने बोला है जीरो डिग्री सेल्सियस पे अगर हमारा क्या होगा, आइस होगा तो ज़्यादा इफेक्टिव है कूलिंग में। भाई आइस अपने हाथ में रखेंगे तो ठंडा लगेगा, पर वही जीरो डिग्री सेल्सियस पे वाटर रखेंगे तो थोड़ा हीट उसमें रहती है। तो यहाँ पे वही बताना है कि ऐसा क्यों होता है। Ice at 273 Kelvin is more effective in cooling a substance than water at the same temperature because in order to overcome the fusion become water, ice at 273 Kelvin will absorb heat energy from the surrounding known as latent heat of fusion. तो आइस क्या होती है, आइस एब्जॉर्ब करती है हीट एनर्जी। आइस क्या करती है, वहाँ से हीट एनर्जी एब्जॉर्ब करती है। वहाँ पे वो हीट एनर्जी का नाम क्या था, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। हमने एक एक्सपेरिमेंट किया था, हमने एक बीकर लिया था, नीचे बर्नर लगाया था, उसका टेम्परेचर मापा था। जब बर्नर लगाते तो सारी आइस को पिघलने में टाइम लगता था, जब तक वो आइस पूरी पिघलती नहीं थी तो वहाँ पे कौन सा वर्क करता था, latent heat of fusion work करता था। क्योंकि जब तक सारी आइस मेल्ट नहीं होगी तो वहाँ पे उसका टेम्परेचर इंक्रीज नहीं होगा, जीरो डिग्री सेल्सियस ही दिखाएगा। तो यहाँ पे इसलिए हमारी आइस क्या है, यहाँ पे ज़्यादा इफेक्टिव है। Hence the cooling effect of ice will be more than water at the same temperature because water does not absorb this extra heat from the medium. तो वहाँ पे क्या हो रहा था, आइस तो वहाँ पे क्या कर रही थी, हीट एब्जॉर्ब कर रही थी, latent heat of fusion, but यहाँ पे वाटर कहाँ करेगा, वाटर तो सीधा वेपर फॉर्म में उबलना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसलिए हमारा क्या है, आइस ज़्यादा कूलिंग इफेक्ट में आएगा। तो latent heat of melting point, latent heat of melting of ice क्या है हमारे यहाँ पे, 334 जूल पर किलोग्राम। ये यूनिट है, मैंने यहाँ पे इसलिए याद कर दी, नॉलेज के लिए काम आएगी, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं next. What produces more severe burns, boiling water और स्टीम। उबलते हुए पानी ज़्यादा नुकसान दे सकता है या भाप दे सकता है, ये हमें बताना है। पार्टिकल्स इन स्टीम क्या होता है, वाटर वेपर की फॉर्म में होता है एट 373 केल्विन। हमें पता है 100 डिग्री सेल्सियस पे क्या होता है, पानी उबलता भी है और गैस की फॉर्म में भी होता है। तो यहाँ पे जो गैस की फॉर्म में होता है उसके पास होगा more energy than water at the same temperature, ठीक है। सेकेंड पॉइंट है, this is because particles in steam have absorbed extra energy. तो पार्टिकल्स ऑफ स्टीम में क्या होगी, ज़्यादा एनर्जी होगी in the form of latent heat of vaporisation. कौन सी फॉर्म में होगी, लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। ये होता क्या है, जब तक हमारा सारा पानी गैस की फॉर्म में चेंज नहीं हो जाता तो जब तक कौन सी हीट काम करती है वहाँ पे, लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। हमें पता है जब हम पानी उबालते हैं तो 100 डिग्री सेल्सियस पे उबलता है, और जब तक सारा पानी नहीं उबल जाता तो हमारे वहाँ पे latent heat of vaporisation work करता है, जैसे हमारा सॉलिड टू लिक्विड में कर रहा था latent heat of fusion. Third point है हमारा, when steam tends to cool down, अगर भाप ठंडी होगी तो पहले वो किसमें चेंज होगी, कंडेंस होगी, फिर वाटर में चेंज होगी। तो इसका मतलब भाप क्या कर रही है, भाप ज़्यादा नुकसान है, क्योंकि भाप क्या हो रही है, पहले पानी में चेंज हो रही है, और हम बॉइलिंग वाटर डालेंगे तो वो इतना नुकसान नहीं देगा जितना हमारा भाप देगा। And then water tends to cool down to the temperature of the skin.
Since steam gives out much more heat than boiling water it causes more severe burns. ठीक है, इसमें बोला है भाप क्या होगी, पहले ठंडी होगी, बॉइलिंग वाटर में चेंज होगी, फिर उसके बाद ठंडी होगी, तो इसलिए सिंपल क्या है, तो स्टीम हमारी क्या है, ज़्यादा खतरनाक है। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या देखा, name A B C D E and F in the following diagram showing changes in state. तो ए में क्या है, सॉलिड टू लिक्विड चेंज हो रहा है। सॉलिड टू लिक्विड चेंज को हम क्या बोलते हैं, सॉलिड टू लिक्विड चेंज को हम बोलते हैं फ्यूज़न या मेल्टिंग। क्या बोलते हैं, फ्यूज़न और मेल्टिंग भी बोल सकते हैं। ठीक है, दोनों में से एक कुछ भी बोल सकते हैं। मेल्टिंग माने पिघलना होता है, फ्यूज़न का भी काम वही होता है सॉलिड टू लिक्विड में। बी पार्ट में क्या हो रहा है हमारा, लिक्विड टू गैस में चेंज हो रहा है। किसमें हो रहा है, लिक्विड टू गैस। इसका मतलब क्या हो रहा है वहाँ पे, लिक्विड टू गैस में इवापोरेशन हो रहा है। क्या हो रहा है हमारा, इवापोरेशन हो रहा है। लिक्विड टू गैस में क्या हो रहा है, इवापोरेशन, या हम इसको बॉइलिंग भी कह सकते हैं। क्या हो रहा है हमारा, बॉइलिंग हो रहा है। सी हमारा क्या है, सी हमारा है gas to liquid. Gas to liquid में क्या होता है हमारा, कंडेंसेशन होता है। तो यहाँ पे क्या लिखते हैं हम, कंडेंसेशन। कंडेंसेशन में क्या होता है, जैसे कि हम पानी उबालते हैं और जब उसमें थाली जाती थी तो पर पानी हो जाता था, तो वो हमारा कंडेंसेशन प्रोसेस में आता है। फिर हमें यहाँ पे क्या देखा है, डी पार्ट में liquid to solid. Liquid to solid में क्या होगा, सॉलिडिफिकेशन। क्या आएगा हमारा, सॉलिडिफिकेशन। सॉलिडिफिकेशन या फ्रीजिंग भी कह सकते हैं। जैसे कि हम बर्फ़ को क्या करते थे, ओ पानी को बर्फ़ में चेंज करते थे, तो वहाँ पे फ्रीजिंग भी हो गया और सॉलिडिफिकेशन भी कह सकते थे। अब हमारा आएगा फिफ्थ। फिफ्थ क्या था, A B C D E, E point था हमारा फिफ्थ पॉइंट। ई में क्या हो रहा है हमारा, सॉलिड टू गैस हो रहा है। सॉलिड टू गैस को हम क्या बोलते थे, सब्लिमेशन बोलते थे। सब्लिमेशन, सॉलिड टू गैस में क्या हो रहा है, सब्लिमेशन। जैसे नेफ्थलीन बॉल थी, वहाँ पे क्या होता था, सॉलिड में होती थी, फिर वो कुछ दिनों बाद गैस में उड़ जाती थी और वहाँ पे कुछ भी नहीं बचता था। और gas to gas to solid भी हमारा क्या होगा, सब्लिमेशन भी होगा। गैस टू सॉलिड भी हमारा क्या होगा, सब्लिमेशन होगा। ठीक है, होप आपको ये समझ में आया होगा पूरा। अब हम बढ़ते हैं, ये तो चैप्टर खत्म हो गया है, अब हम बढ़ेंगे अपने नेक्स्ट चैप्टर की तरफ। ठीक है।